कुछ लोग कीमत से नहीं किसमत से मिलते हैं आज मुश्किल है कल थोड़ा बहतर होगा बस उम्मीद मत छोड़ना भविश्य जरूर बहतरीन होगा संदे रिष्टों को तोड़ता है विश्वास अजनबी को भी अपना बनाता है खामिया किसमे नहीं होती आखे दीपक तले भी अंधेरा होता है खामोशी से बनाते रहो पहचान अपनी हवाएं खुद तुम्हारा नाम गुन-गुनाएंगी जब तक हार की परवा करोगे जीत भी नसीब नहीं होगी अदब सीखना है तो कलम से सीखो जब भी चलती है सर जुका कर चलती है वो माता-पिता हैं जिनसे आपने मुस्कुराना सीखा है चलने की कोशिश तो करो यहां दिशाएं बहुत हैं रास्ते पर बिखरे काटों से मड़ डरो आपके साथ दुआएं बहुत हैं आप हमेशा मुस्कुराते रहो अंगिनत ख्वाब है एक जिन्दगी कैसे चुनू, क्या-क्या चाहिए जिन्दगी से डरना कैसा जिन्दगी है भूत थोड़ी दुनिया की हर चीज ठोकर खाने से तूट जाती है एक काम्याबी ही है जो ठोकर खाकर मिलती है मायूस नहीं होना चाहिए जिन्दगी कहीं से भी शुरू हो सकती है भरोसा खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है और दूसरों पर रखो तो कमजोरी बन जाती है दोस्त वो होता है जो आपको आप जैसे हैं वैसा होने की पूरी आजादी देता है रिष्टे कम बनाईए लेकिन उन्हें दिल से निभाईए क्योंकि अक्सर लोग बहतर की तलाश में बहतरीन हो देते है गम ना कर ऐ बंदे तकदीर बदलती रहती है शीशा शीशा ही रहता है तस्वीर बदलती रहती है मौन किसी इनसान की कमजोरी नहीं उसका बड़पन होता है वरना जिसको सहना आता है उसको कहना भी आता है ये कश्मकश का वहम मत पालो जो काम खुशी दे आज ही कर डालो अक्सर दुनिया में आपको चाहने वाले बहुत होते हैं लेकिन जिन को आप चाहते हैं वो अक्सर किसी और के हो जाते हैं मुसकुराने के मकसद न ढूडो वरना जिन्दगी यूं ही कट जाएगी कभी बेवजह भी मुस्कुरा के देखो आपके साथ साथ जिन्दगी भी मुस्कुराएगी जिन्दगी का सफर मानो तो मौज है वरना समस्या तो हर रोज है अपने अंदर से अहंकार को निकाल कर स्वेम को हलका करें क्योंकि उंचा वही उठता है जो हलका होता है खुद को इस काविल बना लो कि आपके नाम से काम हो जाए किसी ने हम से पूछा इतने चोटे से दिल में इतने सारे दोस्त कैसे समा जाते हैं हमने कहा वैसे ही जैसे चोटी सी हथेली में सारी जिन्दगी की लकीरे समा जाती है जो आपसे दिल से बात करता हो उसे कभी दिमाग से जवाब मत देना जिस तरह शक्कर विना चाय नहीं अच्छी लगती उसी तरह रिष्टों में प्यार ना हो तो रिष्टे अच्छे नहीं लगते जो चाहा वो मिल जाना सफलता है जो मिल जाए उसे चाहना खुशी है उमीद कभी हमें छोड़ कर नहीं जाती जल्दबाजी में हम लोग ही उसे छोड़ देते हैं एक अच्छी शुरुआत के लिए कोई भी दिन बुरा नहीं होता फिर बारिश तो होनी थी हवा को दुख सुनाय थे मैंने काभीलियत इतनी बढ़ाओ की आपको हराने के लिए कोशिशे नहीं साजिशे करनी पड़े आपके संसकार बताते हैं कि आपकी परवरिश कैसी है आपकी परवरिश बताती है आपका परिवार कैसा है मेहनत करने वालों के लिए हर सुबा चमतकार की तरह ही है खुद को खुश रखिये वो भी एक बड़ी जिम्मेदारी है जिन्दगी में हर रोज वो चहरा मुस्कुराता मिले जिस चहरे को आप रोज आईने में देखते हो सबर करो बुरे दिन का भी एक दिन बुरा वक्त आएगा जखमों को जादा देखोगे खाम खाम खुशियों को अंदेखा कर दोगे जिसके पास में खूब पैसे हैं साहब गम उसके पास भी है सला के सौ शब्दों से अधिक अनुभवगी एक ठोकर इनसान को बहुत मजबूत बनाती है जानता हूँ शूनने हूँ पर आप जैसा एक मिल जाए तो मुल्लेवान हो जाऊँगा बेवजा यूँ खामोश होके वैठा है ना जाने कौन सा अफसोस लेके वैठा है ख्वाहिशों की पतंग को थोड़ी ढील दे अपने ख्वावों के उडान को नया मोड दे इस छोटी सी जिन्दगी में बड़ा सा सबक मिला है जनाब रिष्टा सब से रखो पर उमीद किसी से नहीं मुस्कुराने के मकसद ना ढूंडो वरना जिन्दगी यूँ ही कट जाएगी असल में वही जीवन की चाल समस्ता है जो सफर में धूल को गुलाल समस्ता है शमा करने से पिछला समय तो नहीं बदलता लेकिन भविश्य सुनहरा हो उठता है कर्म के पास ना कागज है ना किताब है फिर भी सारे जगत का हिसाब है सफल इनसान वही है जिसे तूटे को बनाना और रूठे को मनाना आता है इनसान कहता है ईश्वर नजर क्यों नहीं आता पर सच्चाई है जब जीवन में कोई साथ नहीं देता तो सिर्फ वही साथ देता है पश्टावे से बहतर है सौ बार कोशिश कर लेना इतर से कपड़ों को महकाना कोई बड़ी बात नहीं मजा तो तब है जब इनसान के किरदार से खुश्बू आए कुछ चीजे कमजोर की हिफाज़त में महफूज रहती है जैसे मिट्टी की गुलक में लोहे के सिक्के बस विश्वास होना चाहिए हम चलना गिर कर सीखते हैं अगर हम कभी गिरे नहीं तो हम कभी चल नहीं पाएंगे संगर्श इनसान को मजबूत बनाता है फिर चाहे वो कितना भी कमजोर क्यों नहीं उस सिक्षा का कोई मतलब नहीं है जो इनसानियत ना सिखाती हो कभी हार ना मानने की आदत ही एक दिन जीतने की आदत बन जाती है धैरे एक कड़वा पौधा है पर इसके फल हमेशा मीठे ही होते हैं कठिन से कठिन समय की चुनौती भी केवल धैरे और हिम्मत से जीती जा सकती है ईश्वर को आखरी उमीद नहीं पहला भरोसा बनाईए मैंने जिसको जब जब मौका दिया उसने तब तब मुझको धोका दिया शिकायतों की भी एक इज़त होती है इसलिए ये हर किसी से नहीं की जाती बहुत नजदीक से देख लिया है मैंने दुनिया को तभी तो अब सब से दूर जाके बैठा हूँ दूसरों की सोच से अधिक करके दिखाना बस यही आपकी सफलता है जिन्दगी में कुछ अलग करना चाहते हो तो भीड से हट कर चलना सीखो भीड आपको हिम्मत तो देती है लेकिन आपकी पहचान छीन लेती है